थोड़ा सा क्लोजअप से दिखाते हैं एक बार, एक सेकंड के लिए। तो ये जो रोलर देख रहे हैं ना, ये घूमता था उस वाली उससे जो आप वहाँ पे गियर देख रहे हैं। तो ये जब चेन ट्विस्ट होती थी, ऐसे होती थी और ऐसे होती थी, तो एक तरफ की चेन टाइट हो जाती थी, रोलर इधर घूम जाता था। एक तरफ की चेन टाइट हो जाती थी तो रोलर इधर घूम जाता था। मेरे पीछे ये जो देख रहे हो, ये रोलर टाइप्स उस वक्त में होते थे, रोड रोलर। तो ये देखिए, इसकी पेंट जॉब तो अलग कर रखी है इसको थोड़ा सा हाईलाइट करने के लिए, बट ये उस वक्त का रोलर है कि ये किस टाइप का दिखता था। और हमारे पीछे अगर आप देख पा रहे हैं उस तरफ, तो कुछ ट्रेन के इंजन्स भी खड़े हैं उस तरफ तो कुछ trains के इंजन खड़े हैं, काफ़ी ओल्ड एज, काफ़ी पुराने हैं, विंटेज हैं, वो उसके ऊपर भी आएंगे। लेकिन फ़िलहाल ये जो है ना, ये इसको बोलते थे बचपन में हम लोग क्रैंची। और इसके साथ में एक प्रॉब्लम ये थी कि आ, हमें लगता था कि ट्रेन की पटरी पे जाने से ना पैर फंस जाता है, थोड़ी सी और आगे चलते रहते हैं इसमें। तो यहाँ पे ये एक और रोड रोलर है यार, बताओ चेन सिस्टम होते थे इसमें पहले। अच्छा, ये जो चेन सिस्टम है, मैं वैसे बता देता हूँ लेकिन आप लोगों की नॉलेज के लिए, लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको नहीं पता होगा। तो ये जो चेन सिस्टम है ना, ये स्टेयरिंग है। पहले स्टेयरिंग वैसे नहीं होते थे कि स्टेयरिंग है तो उसके अंदर गियर्स हैं, ये चेन ही मोड़ने का और खींचने का काम करती थी। थोड़ा सा क्लोजअप से दिखाते हैं एक बार, एक सेकंड के लिए। तो ये जो रोलर देख रहे हैं ना, ये घूमता था उस वाली उससे जो आप वहाँ पे गियर देख रहे हैं। तो ये जब चेन ट्विस्ट होती थी, ऐसे होती थी और ऐसे होती थी, तो एक तरफ की चेन टाइट हो जाती थी, रोलर इधर घूम जाता था। एक तरफ की चेन टाइट हो जाती थी तो रोलर इधर घूम जाता था। काफ़ी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अभी ये जो छोटी सी हमारे पास कार है, ये बेसिकली ये पैडल कार है। पैडल कार कैसे है, जल्दी से दिखा दो इसको। तो पैडल कार कुछ इस टाइप से है कि इसके अंदर जो बंदे बैठेंगे वो पैडलिंग करेंगे। तो ये कार के अंदर ना तो कोई इलेक्ट्रिक मोटर है, ना ही कोई इंजन है, लेकिन कार कितनी खूबसूरत है। और मेड इन जर्मनी का इंजन है, जो कि यहाँ पे कभी लाया होगा तभी तो इंडिया के अंदर आज हमें म्यूजियम के अंदर दिख रहा है। इसकी वैसे हिस्ट्री यहाँ पे है, तो ये 1953 के अंदर बना है और ये जंग जो है करके कंपनी है। और काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ लिखी हुई है, बट हमें इंफॉर्मेशन पे नहीं जाना, हमें देखना है कैसे दिखते थे ये उस वक्त में। यार ये क्या फील होता था ना, इतना बड़ा इंजन, steam engine होते थे ये उस वक्त। इनके अंदर कोयला जलाया जाता था और बहुत पहले कुछ भी जला दिया जाता था, लकड़ी वकड़ी, कोई भी लट्ठे वट्ठे, ऐसी कोई भी चीज़ जो जल सकती है वो सारी की सारी चीज़ें जलाई जाती थी इसके अंदर। अब ये देखिए इनका साइज़ कितना मैसिव हुआ करता था, कितना मैसिव। ये बहुत बड़े हैं, मतलब मैं यहाँ हूँ तो ये इंजन वहाँ जा रहा है। अच्छा, लाइट पे हमारा ध्यान गया तो ये जो लाइट देख रहे हैं ना आप, अभी तो इसमें बल्ब लगा हुआ है। उस वक्त भी, जिस वक्त की ये चीज़ें हैं, जब तक ये हमारे पास डायनामो वगैरह नहीं आए थे, जनरेटर्स नहीं आए थे, बैटरीज तो खैर बहुत पहले आ गई थी, लेकिन वो बैटरीज को चार्ज करने वाला सिस्टम और इन सब चीज़ों में लगाने वाला सिस्टम जो है ये नहीं बन पाया था, क्योंकि बैटरी जो होती थी लूज बैटरी होती थी। अभी मैं बताऊँगा उसके बारे में। तो इसमें ना ऑयल लाइट हुआ करती थी, ऑयल लाइट क्या होता था कि वो तेल से जलती थी लाइट ट्रेन के अंदर भी। थोड़ा सा और पास आते रहते हैं। देखिए ये जो सिस्टम देख रहे हैं ना आप, ये होता है स्टीम इंजन में पानी भरने के लिए। और इसमें जो ट्रेन का जो पायलट होता है, मतलब जो ड्राइवर होता है, वो खोलता है ऊपर से, उसके जो हेल्पर होते हैं ऊपर देखिए अगर, तो ये जो है ये वाला जो आप देख रहे हो ऊपर एक व्हील था, इसके अंदर ना पानी खुलता था और इस स्टीम इंजन के जो बॉयलर टैंक के ऊपर वाला जो टैंक होता है उसके अंदर भर जाता था। फिर ये बॉयलर के अंदर आता था, बॉयलर के नीचे आग लगाई जाती थी, स्टीम बनती थी, स्टीम से प्रेशर क्रिएट होता था और वो प्रेशर जो है हाइड्रोलिक, ये देखिए इधर आइए, वो प्रेशर जो है इन हाइड्रोलिक सिलेंडर्स के अंदर जाता था। हाइड्रोलिक मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप समझेंगे हाइड्रोलिक से, बेसिकली ये स्टीम कंप्रेशन वो है ये पंप सिस्टम, तो इसके अंदर जाता था और वॉल्व के थ्रू स्टीम आती थी, वॉल्व के थ्रू स्टीम निकल जाती थी। काफ़ी इंटरेस्टिंग मेथड है, अगर इसके बारे में कभी पढ़ा जाए। ये जो है ये 1921 का है, 1921, बताओ कितना पुराना हो गया ये। अच्छा, यहाँ पे एक पार्ट और रखा हुआ है, ये जो पार्ट है ना ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, कितने सारे बोल्ट एंड नट लगे हुए हैं। इसको बोलते हैं लोकोमोटिव बॉयलर। देखिए ये होता है बॉयलर एक इंजन के अंदर, बड़े इंजन का बॉयलर है ये, इसके अंदर पानी भरा जाता है। और इसकी जो थोड़ा सा पास आगे अगर मैं दिखा दूं एक बारी, तो इसकी जो मोटाई है ना, एक इंच स्टील या फिर लोहे से बनती थी। ये देखिए आधा इंच एक इंच स्टील लोहे की ये मोटाई होती थी, इसकी थिकनेस, कि ये अगर भाप अगर अपने अंदर बना रहा है तो कभी फट ना जाए, क्योंकि बॉयलर का साइज देख रहे हैं कितना बड़ा है। ये देखिए बॉयलर का साइज इतना बड़ा साइज है यार। कुछ इस टाइप के बॉयलर उस वक्त देखे जाते थे, ये बड़े लोकोमोटिव बॉयलर हो, हुआ करते थे। और इधर से अगर आइए इसको देखिए क्लीनिंग प्रोसेस क्या होता था इनका, क्योंकि बॉयलर के अंदर भी ना जो पानी होता था, अगर किसी भी टाइप का पानी है तो जब वो उबलता है तो उसके अंदर वाइट वाइट कलर का इकट्ठा हो जाता था, तो ये खोल खोलते थे इसको और इससे इसको क्लीन किया जाता था। बाकी ये गर्म होते थे, एक किसी भी टाइप के फायर सोर्स जो भी हीट क्रिएट कर सके उस टाइप से ये गर्म हो सकते थे। उस वक्त तो खैर कोयले ही जलाए जाते थे। एक इस टाइप का भी इंजन है इस तरफ। और ये देखिए कितना प्यारा सा छोटा सा ये सिटी वाला इंजन है। ये इंजन नहीं है बेसिकली, ये कि रेल टाइप से जिसके अंदर लोगों को ऐसे ही बिठा दिया जाता था। अब इसकी जो अगर इंफॉर्मेशन पढ़े तो ये 1955 के अंदर चलती थी ईस्टर्न रेलवे की तरफ से, रेल बस है ये फ्रॉम ईस्टर्न रेलवे। ये जो आप सामने देख रहे हैं ना, ये है लिमोजीन किसी टाइम की, और ये है कैडिलैक कंपनी की लिमोजीन। और ये कैडी लिमो इतनी बड़ी है, देखिए चलते चलते ही मैं कितना आ गया। अच्छा, यहाँ से अगर इसको इस तरफ से दिखाया जाए, इस तरफ से इसकी अगर लेंथ दिखाई जाए तो ये देखिए कुछ इस टाइप की ये लिमोजीन है। अभी इसके ऊपर काम हो रहा है, तो काम होने के बाद ये म्यूजियम में जाएगी, अभी आई नहीं है। ये कुछ वो गाड़ियाँ मैं दिखा रहा हूँ जिनके ऊपर काम हो रहा है। अभी हम और भी जो videos हैं वो करने वाले हैं अंदर की गाड़ियों के, तो चलो फिर अंदर चलते हैं। अभी वैसे यहाँ पे कुछ दिखाने वाला है नहीं, और ये जो गाड़ियाँ हैं ये सारी रिस्टोर होने आई हैं, इसलिए इन्होंने इसको बाहर लगा रखा है। तो गाइस ये म्यूजियम की सीरीज़ है, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। अभी अंदर की चीज़ें दिखाने वाले हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep rocking, King Indian, bye bye.